लोकसभा चुनाव संपन्न हो चुके हैं। देश में नई केंद्र सरकार का गठन हो गया है। एनडीए गठबंधन ने भारी बहुमत के साथ सरकार भी बना ली है। लेकिन इस बीच आपको बता दें कि विभिन्न राज्यों में अब विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होने वाले हैं। बिहार की विशेष तौर पर बात करें तो रूपौली विधानसभा सीट काफ़ी चर्चाओं में बनी हुई है, जहां पर आगामी 10 जुलाई को मतदान होने वाला है। आपको बता दें कि रूपौली विधानसभा सीट पर बीमा भारती ने विधानसभा सदस्यता से इस्तीफा देकर लोकसभा का चुनाव लड़ा था। पूर्णिया से लोकसभा चुनाव लड़ने वाली बीमा भारती को वहां से हार का सामना करना पड़ा। लेकिन इस बीच आपको बता दें कि लगातार बीमा भारती जिस तरीके से एक्टिव दिखाई दे रही हैं, जिस तरीके की सियासी गतिविधियां इस वक्त घटित होती हुई दिखाई दे रही हैं, उनको देखते हुए वह फिर से एक बार चुनावी मैदान में ताल ठोक सकती हैं। आरजेडी की टिकट पर चुनाव लड़ने की जोर आजमाइश करती हुई नजर आ रही हैं। लेकिन इस बीच आपको बता दें कि आरजेडी बीमा भारती को टिकट नहीं दे करके तेजप्रताप यादव की पत्नी ऐश्वर्या राय को चुनाव मैदान में उतारना चाहता है। ऐसे में भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ ऐश्वर्या राय यदि चुनावी मैदान में उतरती हैं तो ये वाकई कांटे की टक्कर देखने को मिलने वाली है। आपको बता दें कि रूपौली विधानसभा सीट पर उपचुनाव को लेकर पप्पू यादव ने भी बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि वह आरजेडी को इस विधानसभा उपचुनाव में समर्थन देंगे। आपको बता दें कि पप्पू यादव ने अपनी पार्टी राष्ट्रीय जन अधिकार पार्टी का कांग्रेस पार्टी में विलय कर दिया था और उसके बाद से लगातार ये चर्चाएं जारी हैं कि आखिरकार पप्पू यादव क्या कुछ करेंगे। tejpratap yadav की पत्नी ऐश्वर्या राय को चुनावी मैदान में उतारने का एक ही उद्देश्य यादव परिवार का है कि बिहार में यहाँ पर विधानसभा में अपने सदस्यों की संख्या बल को उतना ही बरकरार रखा जाए जितना कि पहले उनके पास मौजूद था। यानी कि tejashwi yadav नहीं चाहेंगे कि रुपौली जैसी विधानसभा सीट उपचुनाव के दौरान उनसे हाथ से निकल जाए और बिहार विधानसभा चुनाव से पहले आरजेडी को झटका लगता हुआ नजर आए। ऐसे में आपको बता दें कि लालू परिवार की दो बेटियां लोकसभा का चुनाव भी लड़ चुकी हैं, मीसा भारती और रोहिणी आचार्य। रोहिणी आचार्य को तो पाटलिपुत्र से हार का सामना करना पड़ा, लेकिन मीसा भारती ने जीत दर्ज कर ली। ऐसे में अब ऐश्वर्या राय यदि चुनावी मैदान में उतरती है तो पारिवारिक रूप से यहाँ पर आरजेडी काफ़ी मजबूत होती हुई नजर आ सकती है और यदि ऐसा होता हुआ प्रतीत हुआ तो जाहिर तौर पर भारतीय जनता पार्टी के लिए यहाँ पर मुश्किलें खड़ी हो जाएंगी। देखना ये होगा कि लालू परिवार का क्या इस पर पूरा अपना सियासी समीकरण रहता है और किस तरीके से इस सीट को जीतने के लिए लालू परिवार पूरी सियासी रणनीतियाँ तैयार करता हुआ नजर आता है। फिलहाल इस खबर में इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए SPN9news।